नमस्कार दोस्तों, जै श्री कृष्ण राधे राधे, ससुराल में राज करने के लिए ही जन्म लेती हैं ये चार नाम वाली लर्कियां, क्या आपका भी नाम है? इन में से जानिये, इस वीडियो में इसके साथ हम जानेगे, भगवान श्री कृष्ण द्वारा बताये गए क आप सभी का एक बार फिर से दोस्तों सची श्रद्धा से कम इसमें जरूर लिखें, हर हर महादेव दोस्तों ससुराल में राज करने के लिए जन्म लेती हैं, ये चार नाम वाली लड़कियां तो पांच के इस वीडियो में हम आपको ऐसी चार नाम वाली लड़कियों के ब लेकिन उससे पहले हम जानेगे कुछ ऐसे महत्वपूर्ण वास्तु के नियम के बारे में, जो स्वयम भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर को बताये थे, जिन घरों में भी महिलाएं इन नियमों का पालन करती हैं, तो ऐसे घर में सदा ही मा लक्ष्मी का वास होता ह और ऐसे घर में सुख शान्ती परिवार के सदस्यों के बीच प्रेम सदा ही बना रहता है, इसलिए आप भी वास्तु शास्त्र के इन महत्वपूर्ण नियमों का पालन अवश्य ही करें, तो दोस्तों चलते हैं और सुनते हैं गुरु जी से, कि वो क्या कहते हैं इसके बार हो तो ऐसा घर नकाराक्मक शक्तियों से भरा रहता है, जिसकारण घर में कलेश, वाद विवाद, आर्थिक तंगी, कर्ज में मारी जैसी समस्याएं उत्पन होने लगती है, इन सभी समस्याओं से बचने के लिए आप अपने घर में वास्तु शास्त्र में बताए गए इन नियमों का पालन अवश्य ही करें, घर की महिलाओं को घर की लक्षमी कहा जाता है, उनका सम्मान करना सबसे महत्वपूर्ण बात है, श्री कृष्ण कहते हैं कि जहां पर स्त्री का सम्मान नहीं होता, उस कुल का विनाश होता है, उस कुल को दरिद्रता का सामना करना परता है क्योंकि देवी लक्षमी ऐसे घर में एक क्षण भी नहीं रुकती तो चलिए जान लेते हैं भगवान श्री कृष्ण ने बताए हुए महत्वपूर्ण वास्तु नियमों के बारे में लेकिन उससे पहले दोस्त तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें अप प्रत्येक व्यक्ति के घर में ये पांच चीजें दूढ, दही, घी, गंगाजल और शहद अवश्य ही होनी चाहिए जिनस घर में भी ये चीजें होती है वहाँ पर कभी भी दरिद्रता नहीं आती इन चीजों को सबसे अधिक पवित्र माना गया है दूसरी बात घर के प्र प्रत्येक व्यक्ति के घर में लख्षमी सदा ही निवास करती है तीसरी बात शाम के समय घर में मा लक्षमी का आगमन होता है आथ इस समय पर घर का मुख्यद्वार और खिरकिया खुली रखनी चाहिए रोज शाम को चाहे पांच मिनट के लिए ही सही लेकिन आपको अपने सभी खिरकिया और दरवाजे खुले रखने चाहिए शाम के समय घर के मुख्यद्वार पर घी का दीपक अवश्य लगाना चाहिए दीपक जलाते समय इस बात का ध्यान रखें कि दीपक के नीचे थोरे अक्षत अवश्य रखने चाहिए शाम के समय घर के आंगन में पानी का छिर काव करें। रंगोली बनाकर देवी लक्षमी का स्वागत करने से मा लक्षमी प्रसन्न होकर आपके घर में प्रवेश करती है। इसलिए आपको सुभा के समय या शाम के समय अपने घर के मुख्य द्वार पर रंगोली जरूर बनानी चाहिए। चौथी बात घर के मुख्यद्वार पर स्वस्तिक का चिन्ह बनाना चाहिए। चौथी बात रोजाना चीन्टियों को शक्कर मिला हुआ आटा डालना चाहिए। इससे व्यक्ति के कुंडली के दोश दूर होते हैं। आदेव आपके घर पर अपनी विशेश कृपा बरसाएंगे। तो इसी तरह से ये उपाय आप अपने कुल देवता या कुल देवी के लिए कीजिए। इससे कुल देवता प्रसन होते हैं और घर के सदस्यों पर अपनी कृपा दृष्टी बनाये रखते हैं। आठवी बात किसी भी विशेश त्योहार या शुभ महूत पर एक मुठी काले तिल लेकर अपनी मुठी में तीन बार फूंक मारिये हैं। अब इन काले तिल को आप अपने घर की छट पर डाल दीजिए। इससे नकारात मकता नश्ट होती है। घर पर अगर किसी की कुद्रिष्टी हो तो वो भी दूर हो जाती है। आपके शत्रु कुछ भी आपका बिगार नहीं पाएंगे। दिल की उत्पत्ती भगवान विष्णों के मैल से हुई थी। इसलिए इसमें बहुत शक्ती होती है। नौमवी बात श्री कृष्ण कहते हैं द्वार पर आई गौमाता और द्वार पर आए कुद्टे को रोटी अवश्य खिलाएं। पशुपक्षियों के लिए घर की छट पर अथवा बालकनी में पानी और खाद्यपदार्थ की अवस्था जरूर करें। की कोई भी अतिथी प्यासा ना लोटे और आपको आशिरवात प्रदान करें। प्यासों को पानी पिलाने से बड़ा पुन्य और कोई भी नहीं होता। ससुराल पर आज दोस्तों शादी के बाद जब भी कोई लर्की अपने ससुराल जाती है तो उसे कई प्रकार के नियम काईदों का पालन करना परता है। उसे अपने ससुराल के लोगों के अनुसार स्वयं को ढालना परता है। हर घर का रहन सहन और उसमें रहने वालों की सोच बिलकुल अलग होती है। ऐसे में इतने सारे लोगों के बीच जब एक लर्की बहु बन कर आती है तो उसे ही स्वयंके घर के माहौल के अनुसार ढलना परता है। का की सभी लर्किया ऐसा नहीं करती बलकि कुछ लर्किया तो इतनी माहिर होती है कि ससुराल जाकर बाकी सब का रहन सहन ही बदल देती है और खुद अपनी बोली चला कर घर पर रास करती है। दोस्तों ससुराल जाकर सब कुछ अपने हाथों में कर लेना भी एक कला है जो सब में नहीं होती। ऐसे में आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से उन चार नाम वाली लर्कियों के बारे में बताने जा रहे हैं जो की अपने ससुराल पर रास करने के लिए ही जानी जाती है दोस्तों इन लर्कियों में कुछ ऐसी खास बाते होती है जिसके कारण ससुराल में सिर्फ इनकी ही चलती है और ये अपने हुनर के चलते घर को बहुत अच्छे से संभालती भी है दोस्तों के नाम वाली लड़कियां जी हां दोस्तों के नाम वाली लड़कियां बहुत ही चालाक होती है इन्हें दूसरे लोगों का दिल जीतना किया उनसे अपनी बात मनवाना बहुत अच्छे तरीके से आता है ये जब अपने ससुराल जाती है तो अपनी मीठी मीठी ब नमबर दो एच नाम वाली लर्कियां भी बहुत ही हुनरमंध होती है, ये अपने हुनर से ससुराल वालों को खुश कर देती है, इनकी खूबियों को ससुराल के लोग भी नजरंदास नहीं कर पाते, इस प्रकार सब के मन में इन के लिए एक इज्जट बनी रहती है, इनके घ साथ रास करती है नंबर तीन एम नाम वाली लर्किया एम नाम की लर्किया भी दूसरे लोगों के दिमाग को बदलना अच्छे से जानती है कि अपनी बातों से किसी भी मनुष्य की सोच बदल सकती है ये जब ससुराल जाती है तो स्वयं को वहां के लोगों के अनुसार नहीं इन्हीं की हुकूमत चलती है दोस्तों नमबर चार एस नाम वाली लर्कियां एस नाम की लर्कियां थोरी अलग टाइप की होती है इन्हें गुस्सा भी बहुत जल्दी आ जाता है ये अपने ससुराल में बरे ही ठाट बाट के साथ रहती है जो व्यक्ति इनका हक मारने की कोश भी करता है तो वो इनके सामने अधिक समय तक तिक नहीं पाता और दोस्तों ये ससुराल में सभी को अपने वश में करके रखती है कई लोग तो इनसे खौफ भी खाते हैं इस प्रकार से अपने ससुराल में रानी की तरहे रहती है दोस्तों ये थी वो चार नाम वाली खास जल्द मुलाकात होगी। अगले वीडियो में हर हर महादेव राधे राधे धन्यवाद।